मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि मुझे इस तरीके की कुछ वीडियो अपलोड करने की नीड होगी या फिर मैं कुछ इस तरीके के वीडियो को शूट करूँगी। तो कुछ लोग हैं जो मुझे चाहते हैं कि मैं यूट्यूब पे रहूँ, कुछ लोग हैं जो नहीं चाहते कि मैं यूट्यूब पर रहूँ, यूट्यूब कंटिन्यू करूँ। तो रिसेंटली मेरे चैनल पर एक शॉर्ट्स वीडियो अपलोड हुआ था। आई I mean mean, मैंने ही उस वीडियो को अपलोड किया था और मैंने अनलिस्टेड करके रखा था। किसी ने ना मेरे चैनल को हैक किया है, किसी ने नहीं यार, कुछ लोगों ने मिलके हैक किया है। एंड वो लोग ना उस वीडियो को अनलिस्टेड में से डाउनलोड किया, उसमें से कुछ टेक्स्ट ऐड कर लिया कि मैं वीडियो अभी तक मतलब आगे नहीं बनाऊंगी, इसके बाद मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी, ये बोलकर सॉरी ये बोलकर एडिट कर लिया और उसे यूट्यूब पर अपलोड कर लिया। कुछ लोग हैं जो मुझे कमेंट किए, क्यों अपना यूट्यूब चैनल बंद कर रही हो, क्यों अपना करियर को एंड कर रही हो। तो मुझे ना, मेरे पास चैनल ही नहीं है तो मैं रिप्लाई ही कैसे करूं। मुझे पता नहीं था कि ये क्या हो रहा है, मुझे खुद ही समझ नहीं आ रहा था। फिर मैंने देखा तो मेरा जीमेल ऐसे पासवर्ड चेंज हो चुका है एंड uh, मेरे चैनल पे लगभग 398 वीडियोस अपलोडेड सॉरी अपलोडेड थे। एंड uh, मैंने देखा तो सडनली मैं ऐसे शॉक्ड हो गई। उनमें से बहुत सारे वीडियो डिलीट हो चुके थे एंड सिर्फ 320 और समथिंग ऐसा कुछ था। मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरे हेटर्स ना ऐसे मिलकर मेरे चैनल को हैक भी कर लेंगे। नीचे से यहाँ तक आने में ना मुझे बहुत मेहनत लगा है, मैंने बहुत मेहनत किया है खुद से। मैंने एक एक रुपये जोड़ जोड़ के मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है। और ऐसे ना कोई ऐसे आके एकदम आपके चैनल को हैक कर दे, आपकी दो साल की मेहनत को ऐसे बर्बाद कर दे तो आपको कितना बुरा लगेगा। मेरे चैनल मेरे पास नहीं था, इसलिए मैं ना यूट्यूब चैनल पे एक्टिव नहीं थी। एंड यहाँ पे मैं रोने धोने वाली नहीं हूँ, उन लोगों में से नहीं हूँ मैं। मुझे पता है जिन लोगों ने मेरा चैनल हैक किया था वो लोग भी ये वीडियो ज़रूर देखेंगे, तो मैं रोने वालों में से नहीं हूँ। अगर आप लोग मेरा चैनल हैक भी कर लेते हो ना तो मुझे, मेरे पास अपना टैलेंट है, मैं एक और चैनल अपलोड करूँगी और मेहनत करूँगी और भी फैमिली को मैं अपना बढ़ाऊँगी। मैं डर कर चुप रहने वालों में से हूँ नहीं और मैं रोने वाली नहीं हूँ। दो दिन मैंने तीन दिन रोया है, रो रो के अपना हालत ख़राब किया है जब तक मुझे मेरा चैनल वापस नहीं मिला। तो मेरे कुछ you know होते हैं ना बड़े बड़े यूट्यूबर्स, मैंने उन लोगों से थोड़ा सा हेल्प लिया एंड तभी जाके ना मुझे मेरा चैनल वापस मिल चुका है। एंड अब जो जलता है वो जले, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, जो भी जलता है जले। अभी ना मैं कंटिन्यू पोस्ट करूँगी, देखते हैं क्या करते हैं।
जिसको हैक करना है कर लो, अभी देखते हैं, मैं रोकने वालों में से हूँ नहीं। जितना चैनल हैक करना है करो, मेरे पास टैलेंट है, मैं किसी और का वीडियो चुरा के अपने चैनल पर पोस्ट नहीं कर रही, मैं खुद का कंटेंट खुद क्रिएट करती हूँ, मुझे कोई भी डर नहीं है। और जो लोगों ने मुझे सपोर्ट किया है ना, उन लोगों का मैं बहुत दिल से थैंक यू करने चाह आई मीन मैं मुझे बोलने में ही नहीं आ रहा है, मैं ना इतना डर गई थी, मुझे कुछ क्या बोलूँ कुछ समझ नहीं आ रहा है अभी। इत, मतलब मैं इतनी खुश हूँ, मुझे मेरा चैनल वापस मिल गया है तो मैं इतनी ज़्यादा खुश हूँ कि मेरे मुंह से ना एक अच्छे से <laughs> कुछ भी नहीं निकल रहा है, मैं क्या ही बताऊँ। बहुत ही मेहनत, बहुत ही तकलीफ़ करने के बाद मुझे मेरा चैनल वापस मिला है और मैं अपने चैनल को वापस पाके बहुत खुश आई I mean mean, बहुत खुश हूँ। मेरी जीभ भी लड़खड़ा रही है। मुझे अभी तो मैं रुकने वाली हूँ नहीं, अपने चैनल जितने दिन चलेगा मैं उतने दिन तक इस चैनल को आगे बढ़ाऊंगी। मैं जितने दिन ज़िंदा रहूँगी ना उतने दिन मैं आगे चलाऊंगी। मेरे मर जाने के बाद भी मेरे घर वाले चलाएंगे, पर मैं किसी को हैक करने नहीं दूंगी। और जो लोग चाहते हैं कि मैं यहाँ तक पहुँच कर फिर से वो यहाँ आ जाऊँ, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है और मैं रोने वालों में से बिल्कुल नहीं हूँ। हाँ, आई होप कि फैमिली आप लोग मुझे समझ सको, मेरी कंडीशन को समझ सको, मैंने कितना मेहनत किया है, मैं कहाँ से कहाँ आई हूँ और फिर से ऊपर से नीचे नहीं जाने वाली मैं। मेरी फैमिली वाले बहुत ही अच्छे हैं यार, आई I mean mean, आप लोग ही तो हो मेरी फैमिली, आप लोग बहुत अच्छे हो। आप लोगों ने मेरे हालत, मेरी सब कुछ, मेरी स्ट्रगल देखकर मुझे सपोर्ट किए हो। मेरे ज़ीरो से सिक्सटी फाइव थाउजेंड तक का सफ़र का सारा सारा श्रेय आप लोगों को जाता है। Thank you family for always being with me and I hope कि आप लोग आगे भी मेरा हेल्प करोगे, मेरा सपोर्ट करोगे। थैंक यू। मैं और कुछ बोलना नहीं चाहती, बस मुझे अभी मेरा चैनल को संभाल के रखना है। बाय।